Hello student, welcome to StudyGram YouTube channel. जैसा कि पिछली वीडियो में अपन ने दिशा पूरा किया था, आज अपने नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं RANKING. हिंदी में इसे बोलते हैं क्रम परीक्षण। इसमें टॉपिक में मैं आपको कोई भी फॉर्मूला नहीं यूज करवाऊंगा, केवल अपन एक ही चीज यूज करेंगे, डायग्राम। डायग्राम से ये पूरा टॉपिक अपने क्लियर करेंगे। चलिए इसमें सबसे पहले लेते हैं अपन type number first. Type number first के क्वेश्चन किस तरह के होते हैं वो देखते हैं अपन। क्वेश्चन है, किसी पंक्ति में राम का दाएं से बीसवां स्थान है तथा बाएं से तीसवां स्थान है, तो पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं? छात्र हैं। चलिए देखिए, सबसे पहली लाइन बोल रहा है किसी पंक्ति में राम का बाएं से, सॉरी दाएं से बीसवां स्थान है, तो दाएं यहीं से होता है, दाएं से कितना स्थान है राम का? बीसवां स्थान है। आई बात समझ में? यहां दाएं से राम का कितना स्थान है? बीसवां स्थान है। और बोला है बाएं से राम का जो है, बाएं से यानी लेफ्ट साइड से कितना स्थान है? तीसवां स्थान है। बाएं से कितना स्थान है? तीसवां स्थान है। अब पूछा गया है कि कुल कितने छात्र है। मुझे एक बात बताओ, यहां से लेके यहां तक, मैं राम को एक बार हटा रहा हूं, यहां से लेके राम तक तो बीस है, राम तक तो कितने हैं? बीस है। मैं राम को एक बार हटा रहा हूं, यहां से लेके यहां तक कितने हैं? उन्नीस। चलो ठीक है। अब मुझे एक बात बताओ, यहां तक तो कितने हो गए? उन्नीस। अब मुझे बताओ यहां से लेके यहां तक कितने? राम तक, यहां से राम तक कितने? बाएं से कितने? तीस है। लेकिन मैं अगर राम को हटा दूं तो यहां कितने? उनतीस। कितने हैं? उनतीस। अब देखो ये उनतीस, ये उन्नीस, टोटल कितने हो गए? अड़चास। कितने हो गए? अड़चास। प्लस एक राम को तो मैंने छोड़ दिया था, राम को तो मैंने छोड़ दिया था, मैंने राम को और काउंट कर लिया, टोटल कितने स्टूडेंट हो गए? फोर्टी नाइन, यानी कि उनचास। आई बात समझ में या नहीं है आप लोगों को? चलिए नेक्स्ट, इसी टाइप का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है सत्तर व्यक्तियों की एक पंक्ति में, पंक्ति में मोहन का दाएं से पैंतीसवां स्थान है, स्थान है, तो मोहन का बाएं से स्थान ज्ञात करो, ज्ञात करो। चलिए, सत्तर व्यक्तियों की एक पंक्ति में मोहन का दाएं से पैंतीसवां स्थान है, तो मोहन का बाएं से स्थान ज्ञात करो। तो देखो टोटल कितने लोग हैं उसके अंदर पंक्ति में, सत्तर है, सेवेंटी स्टूडेंट्स है, मतलब सेवेंटी पर्सन है, ठीक है। अब बोल रहा है कि मोहन का दाएं से पैंतीसवां स्थान है, यानी राइट साइड से मोहन कितने स्थान पर है, पैंतीस पे है। यहाँ पे मोहन है कितने स्थान पर है, पैंतीस पे है। आई बात समझ में? मुझे एक बात बताओ, यहाँ से लेके यहाँ तक कितने व्यक्ति हो गए, कितने परसेंट हो गए, पैंतीस। तो यहां से उसने पूछा क्या है, बाएं से, तो मुझे बताओ यहां से लेके यहां तक कितने, टोटल सत्तर है, पैंतीस चले गए, कितने बचे, पैंतीस। कितने बच चुके हैं, पैंतीस बचे हैं। अब पूछा है कि मोहन का, मोहन का कितना स्थान है, किससे, बाएं से, पैंतीस। तो ये अगला मोहन हुआ या नहीं हुआ, आई बात समझ में। छत्तीसवां कौन हो जाएगा, मोहन। तो बाएं से मोहन का स्थान कौन सा हो जाएगा, छत्तीस नंबर पे हो जाएगा। आई बात समझ में, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, छात्रों की एक पंक्ति में राहुल का दाएं से पैंसठवां स्थान है तथा बाएं से छत्तीसवां स्थान है, तो पंक्ति में कुल छात्र ज्ञात करो। उसने क्या बोला है कि, कि छात्रों की एक पंक्ति में राहुल का दाएं से यानी राइट साइड से कौन सा स्थान है, पैंसठवां है। आई बात समझ में, तथा लेफ्ट साइड यानी बाएं से कौन सा है, छत्तीसवां है। तो कुल छात्र कितने हैं उस पंक्ति में? तो इधर देखिए, यहाँ पे छात्रों की एक पंक्ति में राहुल का दाएं से यानी राइट साइड से, दाएं से कितना राहुल का कितना स्थान है, पैंसठवां, सिक्सटी फाइव, और बाएं से कितना है राहुल का, थर्टी फाइव यानी कि पैंतीसवां स्थान है। अगर मैं यहां से लेके यहां तक की बात करूं, मैं राहुल को एक बार छोड़ रहा हूं, तो यहां पे कितने लोग हो गए, सिक्सटी फोर। आई बात समझ में? फिर मैं यहां से लेके यहां की बात करूं, राहुल को छोड़ रहा हूं तो यहां पे कितने हो रहे हैं? थर्टी फोर। कितने हो रहे हैं? Thirty four. Sixty five plus thirty four कितने हो जाएंगे? Ninety eight. Sixty five plus thirty four कितने हो जाएंगे? नाइनटी एट। प्लस एक राहुल भी तो होगा, राहुल को तो मैंने दोनों जगह से छोड़ दिया था, राहुल एक और हो जाएगा, टोटल कितने हो जाएंगे? नाइनटी नाइन स्टूडेंट्स। कितने स्टूडेंट्स हैं उसके अंदर? Ninety nine. आई बात समझ में? क्लियर है आप लोगों को? चलिए अब आता है नेक्स्ट टाइप नंबर सेकंड, स्थान परिवर्तन। चलिए टाइप नंबर सेकंड, स्थान परिवर्तन। अब आते हैं अपन टाइप नंबर सेकंड की ओर। क्वेश्चन है, किसी पंक्ति में राजेश का दाएं से पच्चीसवां स्थान है तथा सुरेश का बाएं से बीसवां स्थान है। यदि दोनों अपना स्थान बदल लें, यदि दोनों अपना स्थान बदल लें तो राजेश का नया स्थान तीसवां हो जाता है। तो पंक्ति में कुल छात्र ज्ञात करो। चलिए, किसी पंक्ति में राजेश का दाएं से पच्चीसवां स्थान है, जैसा जैसा वो बोल रहा है वैसा वैसा करना है, स्पेशल कुछ नहीं करना, जैसा जैसा उसने बोला है वैसा वैसा अपने को डायग्राम बनाना है। तो चलिए सबसे पहले बोला है कि राजेश का दाएं से पच्चीसवां स्थान है, चलो ठीक है, राजेश का दाएं से कितना स्थान हो जाएगा? पच्चीसवां, आर मतलब राजेश, ठीक है। सुरेश का बाएं से बीसवां स्थान है, यहां सुरेश है, यहां पे सुरेश है, सुरेश का बाएं से कितना स्थान है? बीसवां स्थान है। आई बात समझ में? एस मतलब सुरेश। दोनों अपनी स्थान बदल लेते हैं, मतलब बदलने का मतलब क्या है, राजेश चला जाएगा, राजेश चला जाएगा सुरेश की तरफ, सुरेश चला जाएगा राजेश की तरफ। आई बात समझ में? मतलब राजेश चला जाएगा सुरेश की जगह पे, सुरेश चला जाएगा राजेश की जगह पे। चलो ठीक है, दोनों अपना स्थान बदल लें तो राजेश का नया स्थान तीसवां हो जाएगा, मतलब राजेश का भी कितना स्थान है? पच्चीसवां है, यहां पे आ जाएगा तो राजेश कितने पे हो जाएगा? तीस पे हो जाएगा। तो पूछा क्या है, कुल छात्र ज्ञात करो। तो मुझे एक बात बताइए आप लोग, यहां से लेके यहां तक, यहां से लेके यहां तक कितने स्टूडेंट है? तीस। कितने स्टूडेंट है? तीस। देखो पच्चीस था, पच्चीस से यहाँ पे आ गया तो टोटल कितने स्टूडेंट है? तीस स्टूडेंट है। मैं ऊपर लिख रहा हूँ, चलो ठीक है। अब मुझे बताओ यहाँ से लेके यहाँ तक, देखो अगर मैं सुरेश की बा-, बात करूं यहाँ पे तो बीस स्टूडेंट थे, यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक कितने स्टूडेंट थे? बीस। लेकिन ये हटेगा तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये कितने स्टूडेंट हो जाएंगे? उन्नीस स्टूडेंट हो जाएंगे। कितने स्टूडेंट हो जाएंगे? उन्नीस। टोटल करूंगा तो कितने स्टूडेंट है? फोर्टी नाइन। आई बात समझ में आप लोगों को? कितने स्टूडेंट है? फोर्टी नाइन। एक बार वापस देख लीजिए, यहां से लेके यहां तक पच्चीस, लेकिन अब नया जगह हो चुकी है राजेश की, तो यहां से लेके यहां तक कितने हैं? तीस स्टूडेंट हो गए। यहां से मतलब यहां से लेके यहां तक तीस स्टूडेंट है और यहां से लेके यहां तक बीस थे, एक हटेगा ये तो ये कितने स्टूडेंट है? उन्नीस स्टूडेंट है, क्योंकि यहां पे मैंने उसको काउंट कर लिया है मैंने। आई बात समझ में? उन्नीस प्लस तीस कितने हो जाएंगे? फोर्टी नाइन स्टूडेंट। आई बात समझ में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। क्वेश्चन है किसी पंक्ति में ए का दाएं से तीसवां स्थान है, बी का बाएं से चालीसवां स्थान है। ध्यान से देखिएगा, दोनों अपना स्थान बदल लें, दोनों अपना स्थान बदल लें तो बी का बाएं से पचासवां स्थान हो जाता है, पचासवां स्थान हो जाता है। तो पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं? चलिए, अगर वो छात्र पूछे, व्यक्ति पूछे, पर्सन पूछे, कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है, एक बात समझ में। चलिए, किसी पंक्ति में ए का दाएं से तीसवां स्थान है, चलो मैंने लिख दिया ए का दाएं से तीसवां स्थान, आई बात समझ में, ठीक है। अब बोला है कि बी का बाएं से चालीसवां स्थान है, लेफ्ट साइड से बी का कितना है? चालीसवां स्थान है, चलो ठीक है।
अब बोला है दोनों ने अपने स्थान बदल लिए हैं, बदल लिए मतलब एक ए चला गया है बी की जगह, बी चला गया है ए की जगह, मतलब बी चला गया ए की जगह, ए की चला गया बी की जगह। चलो ठीक है, तो बी का अब पूछा है तो बी का बाएं से पचासवां स्थान हो जाएगा। अभी बी का कितना है बाएं से चालीस, यहां पे चला गया तो कितना स्थान हो जाएगा पचास। मतलब मैं अगर यहां से लेके यहां तक की बात करूं तो देखो यहां से लेके यहां तक कितने स्टूडेंट है पचास, क्योंकि चालीस तो ये था ही, यहां चला गया तो कितने हो गया बाएं से पचास, तो यहां से लेके यहां तक कितने स्टूडेंट है पचास। अब मुझे ये बताओ यहां तक का तो मुझे पता चल चुका है कितना है पचास। अब मुझे बताओ यहां से लेके यहां तक, यहां तक तीस थे, कितने थे तीस, लेकिन ये तो हट चुका है यहां पे, तो यहां पे कितने हैं उनतीस हो गए हैं, कितने हो गए उनतीस। टोटल करूंगा तो कितना आ जाएगा सेवेंटी नाइन। आई बात समझ में या नहीं आप लोगों के, क्लियर है? चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी करेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.